Welcome in learning as easy learning as easy के इस अनोखी कक्षा में आप सभी का स्वागत है। इस वीडियो ट्यूटोरियल में हम सीखेंगे कि कंप्यूटर में किसी भी प्रोग्राम को कैसे डालते हैं, यानी इंस्टॉल कैसे करते हैं। तो आइए शुरू करते हैं। देखिए, मैं यहाँ पे जाता हूँ और मैंने डॉक्यूमेंट में कुछ प्रोग्राम्स को डाल रखे हैं। ठीक है, यहाँ पे मैं गया डॉक्यूमेंट्स में। देखिए, जैसे यहाँ पे मेरे को एडोब पेज मेकर और एडोब फोटोशॉप और कोरल ड्रॉ और माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस जो ये software है, इन्हें मुझे अपने कंप्यूटर में यूज़ करना है। तो यूज़ करने के लिए क्या करूँगा, सबसे पहले इन्हें इंस्टॉल करूँगा अपने कंप्यूटर सिस्टम में। तो इंस्टॉल कैसे करते हैं ये प्रोग्राम्स, देखिए यहाँ पे क्लिक कीजिए एडोब पेज मेकर पर। ठीक है, उसके बाद देखिए जैसे मुझे ये इंस्टॉल करना है अपने कंप्यूटर में, तो मैं इसका सेटअप ढूंढूंगा। तो देखिए जब प्रोग्राम्स फाइल खोला मैंने, तो यहाँ पे देखिए, ये देखिए यहाँ पे सेटअप दिया हुआ है। तो देख सकते हैं इस तरह का आइकन्स बन रहा है। देखिए मैं आपको चेक करा देता हूँ सेटअप का आइकन्स जो होता है वो किस तरह का होता है। मैं इसको लार्ज करता हूँ, एक्स्ट्रा लार्ज कर देता हूँ मैं। ठीक है, उसके बाद देखिए यहाँ पे सेटअप का आइकन्स जो होता है वो इस तरह का होता है। देखिए यहाँ पे ये देख सकते हैं आप, ये सेटअप का आइकन्स है। तो इस पे जो है आपको क्लिक करना है। जब इस पे आप क्लिक करेंगे तो सेटअप ऑन हो जाएगा। और देखिए कुछ प्रोग्राम्स ऐसे होता है जिन्हें जब हम इंस्टॉल करते हैं अपने कंप्यूटर में डालते हैं तो उसके कुछ की होते हैं, सीरियल नंबर होती है जो कंपनी हमें प्रोवाइड कराती है, तो उन्हें क्या है उसमें डालना पड़ेगा। तो देखिए इसका सीरियल नंबर यहाँ पे है, तो मैं इसको ओपन कर लेता हूँ। ये नोटपैड का एक फाइल है, आप इसे पहले कहीं पे भी नोट कर लीजिए, क्योंकि जब आप software इंस्टॉल करेंगे अपने कंप्यूटर में तो ये की जो है आपसे मांगा जाएगा। तो चलिए यहाँ पे सेटअप को ऑन करते हैं। यहाँ पे मैंने डबल क्लिक किया, उसके बाद एक विंडो खुलती है, उसमें यस आपसे पूछा जाता है, तो उसमें यस कर दीजिए। उसके बाद देखिए ये जो है सेटअप चालू हो गया, शुरू हो गया। ये एडोब कंपनी का है पेज मेकर। उसके बाद यहाँ नेक्स्ट पे क्लिक कीजिए। देखिए यहाँ पे नेक्स्ट जो ये बटन देख रहे हैं आप, इस पे क्लिक कर दीजिए। उसके बाद फिर से यहाँ नेक्स्ट पे क्लिक कीजिए, क्योंकि जो भी सेटिंग है वो बाय डिफ़ॉल्ट हम छोड़ रहे हैं अभी। उसके बाद फिर नेक्स्ट पे क्लिक कीजिए और यहाँ पे देखिए एक्सेप्ट करने को कहा जा रहा है आपसे, तो इसके जो भी टर्म्स एंड कंडीशन है इसको ध्यानपूर्वक यहाँ से पहले पढ़ लीजिए। ये पूरा टर्म्स एंड कंडीशन दिया गया है, इसे पढ़ने के बाद यहाँ एक्सेप्ट पे क्लिक कर दीजिए।
और उसके बाद यहाँ से नेक्स्ट कीजिए। उसके बाद देखिए यहाँ पे पूछा जा रहा है आपको कि आप इसे बिजनेस के लिए यूज़ करना चाहेंगे या इंडिविजुअल। तो मैंने कर दिया है यहाँ पे कि मैं इसे बिजनेस के लिए यूज़ करना चाहूँगा। और यहाँ पे आपसे कुछ टाइटल्स पूछा जाता है, first name, last name, company name, ठीक है। ये आप यहाँ पे कुछ भी भर सकते हैं, अगर आपका कोई कंपनी नहीं है या कोई नाम नहीं डालना चाहते हैं तो कुछ भी आप डाल सकते हैं यहाँ पे, या जो आपको दिया गया हो की के साथ वो डाल सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे दिया गया है सीरियल नंबर, तो यहाँ पे सीरियल नंबर डालना पड़ेगा। तो चलिए इसको मैं छोटा कर लेता हूँ। और सीरियल नंबर देखिए यहाँ पे एक नोटपैड की फाइल है, इसमें सीरियल नंबर है, तो इसको मैं यहाँ से ओपन किया। अब यहाँ पे सीरियल नंबर टाइप करना पड़ेगा, तो सीरियल नंबर यहाँ पे मैं टाइप कर देता हूँ। इसमें सीरियल नंबर टाइप करने के बाद नेक्स्ट कीजिए। उसके बाद फिर यस पे क्लिक कीजिए। अब ये आपके कंप्यूटर में इंस्टॉल होने के लिए देखिए ये आ गया। यहाँ पे फिर से नेक्स्ट स्टेप आपसे पूछा जा रहा है, तो यहाँ पे नेक्स्ट पे क्लिक कर दीजिए, फिर से नेक्स्ट, और ये इंस्टॉल हो रहा है आपके सिस्टम में। उसके बाद ये इंस्टॉल हो चुका है आपके सिस्टम में। उसके बाद यहाँ पे पूछा जा रहा है ओके करने के लिए, तो यहाँ पे ओके पे क्लिक कर दीजिए। उसके बाद फिनिश, फिर से ओके, और इसे क्लोज कर देते हैं हम। बैक आते हैं और देखिए ये उसके बारे में कुछ पढ़ने के लिए डिटेल्स जो है आ गई है, तो इसे मैं अभी फ़िलहाल क्लोज कर देता हूँ। अब देखिए यहाँ पे जब आप स्टार्ट पे जाएंगे उसके बाद देखेंगे तो यहाँ देखिए एडोब पेज मेकर 7.0 जो है आ चुका है, इंस्टॉल हो चुका है। उसके बाद हम देखते हैं अगला software. अब देखिए यहाँ पे दिया गया है माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस 2007, इसको मैंने ओपन किया इस फोल्डर को, और इसमें देखते हैं सेटअप कहाँ पे है। तो इसमें देखिए यहाँ पे सेटअप है नीचे और यहाँ पे सीरियल नंबर दिया गया है। ये एम एस ऑफिस 2007 है, ये आपके पी फोर सिस्टम से ऊपर के जो भी वर्जन है उन पे काम करता है। अगर आपका सिस्टम पी फोर है या डुअल कोर है या I three, I five, I seven है तो उस पर चलेगा ये। इसके लिए एक जी बी या पाँच सौ बारह एम बी रैम की आवश्यकता होती है। तो चलिए इसको इंस्टॉल करते हैं। यहाँ सबसे पहले हम सीरियल की को खोल लेते हैं और इसको मैंने सेलेक्ट किया यहाँ से और इसको यहाँ से कॉपी कर लेता हूँ मैं। उसके बाद यहाँ से सेटअप को ऑन कीजिए। उसके बाद एक विंडो ओपन होगा, उसमें आपसे यस पूछा जाएगा, तो यस कर दीजिए उसमें।
जब आप यस कर देंगे तो देखिए यहाँ पे आपको जो है की पूछा जाएगा, तो यहाँ पे की पेस्ट कर देता हूँ मैं राइट क्लिक करके, ठीक है। देखिए जब की आप इसमें पेस्ट कर देंगे उसके बाद देखिए यहाँ पे जो ये कंटिन्यू पूछा जा रहा है, तो इस कंटिन्यू पे क्लिक कर दीजिए। उसके बाद देखिए यहाँ पे दो ऑप्शन दिया गया, एक तो है यहाँ पे इंस्टॉल नाउ और एक है कस्टमाइज। कस्टमाइज ऑप्शन उनके लिए है जो दो या तीन वर्जन यूज़ करते हैं माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस 2007 या 2010, दो वर्जन जैसे कि 7, 10 या 10, 13, तो उनके लिए कस्टमाइज है। लेकिन अगर आप सिर्फ माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस 2007 ही आपके सिस्टम में है तो उसके लिए आप इंस्टॉल नाउ पे क्लिक कीजिए। चलिए मैं यहाँ पे क्लिक करता हूँ इंस्टॉल नाउ पे, तो देखिए ये जो है इंस्टॉल हो रहा है आपके सिस्टम में। तो इस तरह से एम एस ऑफिस को भी आप इंस्टॉल कर सकते हैं। उसके बाद लास्ट में एक मैसेज आएगा, उसमें आपसे पूछा जाएगा फिनिश करने के लिए, तो फिनिश के बाद देखिए एम एस ऑफिस इंस्टॉल हो जाएगा। और ध्यान रखिए जब एम एस ऑफिस आपके कंप्यूटर में इंस्टॉल हो रहा हो तो आपका कंप्यूटर बीच में बंद नहीं होना चाहिए। अगर आपका कंप्यूटर बीच में ही बंद हो जाता है तो हो सकता है आपके विंडो में कुछ प्रॉब्लम हो जाए, इसके जो कुछ फाइल है वो आपके विंडो में कॉपी हो जाएगी। तो उसके बाद आप जब एम एस ऑफिस इंस्टॉल करेंगे अपने सिस्टम में तो कुछ प्रॉब्लम हो सकता है और हो सकता है ये इंस्टॉल भी ना हो आपके सिस्टम में, ऐसा प्रॉब्लम होता है। उसके बाद देखिए यहाँ पे जाते हैं हम डॉक्यूमेंट्स में। अब हम सीखते हैं जैसे कि यहाँ पे दिया हुआ है फ़ोटोशॉप, तो फ़ोटोशॉप को कैसे इंस्टॉल करें अपने कंप्यूटर में। तो ओपन कीजिए फ़ोटोशॉप को, उसके बाद सबसे नीचे आइए और इसमें देखिए सेटअप कहाँ पे है, तो सेटअप का साइन होता है तो सेटअप को पहचानिए, सेटअप कहाँ पे है। तो देखिए यहाँ पे सीरियल नंबर है और देखिए यहाँ पे ये वाला जो है सेटअप है, ठीक है। देखिए ये बन गया इस तरह से आइकन्स, तो ये जो है सेटअप है। तो पहले सीरियल नंबर को मैं ओपन कर लेता हूँ इसको, ठीक है। उसके बाद यहाँ सेटअप पे डबल क्लिक कीजिए। उसके बाद आपके सामने एक विंडो आएगा, उसमें यस पूछा जाएगा, उसमें यस बटन पे क्लिक कर दीजिए। उसके बाद देखिए यहाँ पे पूछा जाएगा नेक्स्ट, तो नेक्स्ट पे क्लिक कीजिए। उसके बाद ओके कीजिए, फिर से नेक्स्ट पे क्लिक कीजिए और एक्सेप्ट पे क्लिक कर दीजिए। उसके बाद यहाँ पे जैसे आपने भरा था उसमें पेज मेकर में उसी तरह से यहाँ पे सभी चीज़ें फिल कर दीजिए। उसके बाद यहाँ पे पूछा जा रहा है आपसे सीरियल नंबर, तो सीरियल नंबर यहाँ पे डाल दीजिए, क्योंकि जब आपने software परचेस किया होगा तो आपको सीरियल नंबर दिया जाता है, तो वो सीरियल नंबर यहाँ पे आपको पूछा जा रहा है। तो देखिए यहाँ पे मैं ये सीरियल नंबर टाइप कर देता हूँ यहाँ पे।
सीरियल नंबर टाइप करने के बाद, डिटेल भरने के बाद यहाँ पे नेक्स्ट पे क्लिक कर दीजिए। उसके बाद येस कीजिए, उसके बाद फिर से यहाँ नेक्स्ट पे क्लिक कीजिए और फिर नेक्स्ट कीजिए, फिर से नेक्स्ट कीजिए। तो देखिए ये एडोब फोटोशॉप आप आपके सिस्टम में इंस्टॉल हो रहा है। इसमें हमने सिर्फ नेक्स्ट नेक्स्ट किया है क्योंकि जो भी इसमें सेटिंग थी वो हमने बाय डिफ़ॉल्ट छोड़ दिया है, क्योंकि बाय डिफ़ॉल्ट जो सेटिंग होती है वो अच्छी होती है और यूज़ करने में भी वही अच्छा लगता है हमें, तो इसलिए हमने बाय डिफ़ॉल्ट सेटिंग ही रखा है और इसको इंस्टॉल करना शुरू कर दिया है हमने। तो देखिए एडोब फोटोशॉप के साथ आपको एडोब इमेज रेडी भी मिलता है, जो कि एडोब फोटोशॉप की तरह ही दिखता है और वर्क भी सेम होता है, थोड़ा बहुत अलग है। अब देखिए यहाँ पे ऑप्शन आ गया आपके पास फिनिश करने के लिए, तो यहाँ पे फिनिश पे क्लिक कर दीजिए। तो फोटोशॉप आपके कंप्यूटर में आ चुका है, यहाँ पे ओके कर दीजिए। तो देखिए उसके बारे में यहाँ पे कुछ पढ़ने के लिए आ गया, तो इसको आप पढ़ सकते हैं चाहे तो, या आप कहीं पे इसको सेव कर सकते हैं। ये एक वर्डपैड की फाइल में खुला है, फिलहाल मैं इसको यहाँ पे क्लोज करता हूँ। और देखिए एम एस ऑफिस जो ये अभी इंस्टॉल हो रहा है। चलिए और कोई software देखते हैं, बैक करते हैं यहाँ से। उसके बाद देखिए यहाँ पे जो software है वो है हमारे पास कोरल ड्रॉ। तो कोरल ड्रॉ को भी आप इंस्टॉल कर सकते हैं। चलिए ये भी मैं आपको करके दिखाता हूँ। देखिए कोरल ड्रॉ का जो की है वो यहाँ पे है, ठीक है, इसमें की है और यहाँ पे जो है ये software है, तो इसको यहाँ से इंस्टॉल करते हैं। तो इसके लिए सिंपल मैं सेटअप, ये सेटअप है इसमें देख सकते हैं। कोरल ड्रॉ का सेटअप थोड़ा बहुत अलग होता है, तो इसमें आप चेक कर लीजिए आपके में कौन सा सेटअप है, क्योंकि मैं यहाँ पे एक्स थ्री यूज़ कर रहा हूँ तो इसलिए मैं यही वाला इंस्टॉल करके आपको दिखा रहा हूँ एक्स थ्री। तो इस पर मैंने क्लिक किया। उसके बाद देखिए यहाँ पे ये इस तरह से ओपन होके आ गया है, तो मैं ये वाला इंस्टॉल करने वाला हूँ, install Corel Draw graphics suite X three वाला। एसेंशियल मैं यूज़ नहीं करता हूँ तो इसलिए मैं एक्स थ्री यूज़ करूँगा। तो इसको इंस्टॉल करते हैं, इस पर क्लिक किया। उसके बाद आपके सामने एक विंडो खुल के आती है। जब भी आप कोई software कंप्यूटर में इंस्टॉल करते हैं तो बाय डिफ़ॉल्ट आपसे एक ऑप्शन मांगा जाता है यस या नो, तो उस पर यस करना होता है। अगर आप यस करेंगे तभी वो software जो आपके कंप्यूटर में इंस्टॉल होगा। तो उसी तरह इसमें भी पूछा जाता है, तो यस पे क्लिक कर दीजिए। उसके बाद यहाँ ओके पूछा जा रहा है, ओके कीजिए यहाँ पे। और देखिए ये जो आपके सिस्टम में इंस्टॉल होना शुरू हो गया। देखिए इंस्टॉलेशन कंप्लीट होने के बाद यहाँ पे इसमें भी पूछा जा रहा है फिनिश, तो फिनिश पे क्लिक कर दीजिए। ठीक, इसको यहाँ से क्लोज कर देते हैं।
तो इस तरह से आज आपने देखा कि कैसे हम अपने कंप्यूटर सिस्टम में किसी software को इंस्टॉल कर सकते हैं, डाल सकते हैं। उसके बाद देखिए, अगर आपको गाना प्ले करना हो या कोई वीडियो या मूवी प्ले करना हो तो उसके लिए आप बहुत से software का यूज़ करते हैं। फिलहाल मैं यहाँ पे आपको VLC मीडिया प्लेयर के बारे में बताने वाला हूँ। तो चलिए मैं दिखाता हूँ कि यहाँ पे देखिए VLC मीडिया प्लेयर है, तो इसको कैसे अपने कंप्यूटर सिस्टम में इंस्टॉल कर सकते हैं। तो इस पर मैंने सिंपल क्लिक किया डबल। उसके बाद आपके सामने एक विंडो खुल के आएगा, उसमें यस पूछा जाएगा, तो यस पे क्लिक कर दीजिए। ठीक है, उसके बाद देखिए यहाँ पे मेरे पास मैसेज आ गया कि मेरे पास ये पहले से ही इंस्टॉल है, तो इसलिए मैं इसको इंस्टॉल नहीं करने वाला हूँ, तो मैं नो कर देता हूँ। अगर आप इंस्टॉल करना चाहते हैं तो येस कीजिए और नेक्स्ट नेक्स्ट क्लिक करके इंस्टॉल कर लीजिए। यहाँ पे देखिए ऑप्शन आ रहा है नेक्स्ट नेक्स्ट, तो कर सकते हैं आप, और उसके बाद ये जो है आपके सिस्टम में इंस्टॉल हो जाएगा। तो मैं यहाँ पे कैंसिल कर देता हूँ इसको, यस, और क्लोज कर देता हूँ। इस वीडियो ट्यूटोरियल में हमने सीखा कि कैसे अपने कंप्यूटर में किसी भी प्रोग्राम को इंस्टॉल कर सकते हैं, किसी भी software को डाल सकते हैं।
और भी वीडियो ट्यूटोरियल देखने के लिए और सीखने के लिए लर्न इन एच का ये यूट्यूब चैनल है। यहाँ पे क्लिक करके इस रेड कलर के बटन पे क्लिक करके इसको यहाँ से सब्सक्राइब कर लीजिए। या अगर आप इसके किसी वीडियो को प्ले करके देख रहे हैं तो देखिए वीडियो के नीचे ये रेड कलर का सब्सक्राइब बटन है, यहाँ पे क्लिक करके इसको सब्सक्राइब कर लीजिए और यहाँ पे क्लिक करके वीडियो को लाइक कर दीजिए और कमेंट बॉक्स में लिख के बताइए कि लर्न इन एच जी का वीडियो ट्यूटोरियल आपको कैसा लग रहा है। और अगर आप किसी और टॉपिक पे वीडियो चाहते हैं तो भी आप कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं, उसके ऊपर भी मैं आपको वीडियो बना के दे दूंगा। सब्सक्राइब करने से क्या होगा, जब भी कोई नया वीडियो इस पे अपलोड किया जाएगा या डाला जाएगा तो उसकी जानकारी सबसे पहले आपको मेल द्वारा प्राप्त हो जाएगी। देखते रहिए लर्न इन एच और सीखते रहिए। धन्यवाद, थैंक यू।